नमस्ते, सबका स्वागत है मेरे चैनल Little Kitchen Garden पर। ये जो गेंदा फूल का पौधा आप देख रहे हैं, ये मैं कटिंग से लगाई हूँ। ये मेरा कितना बड़ा हो गया, ये डेढ़ महीना का पौधा है जिसको मैं कटिंग से लगाई थी। आ, कैसे मैं इसे कटिंग से लगाई थी मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मेरे गार्डन में कुछ पौधा ऐसे ही अपने आप उग गया था पूजा के फूल से। आ, कुछ पौधे में तो फंगस लग गया, जो मिली बग लग गया तो वो मर गया, तो मैं उसे उखाड़ कर फेंक दी। बाकी जो दो चार पौधा था उसी को मैं आज से कट करूँगी। गेंदा फूल का पौधे से हम जितना ब्रांच कट करके लेंगे तो वो और भी बुशी हो जाएगा। तो हम जो कट करेंगे थोड़ा ध्यान रख कर हम काटेंगे। जो काटेंगे तो उसमें ब्रांच में दो तीन नोड एरिया रहना चाहिए, क्योंकि नोड एरिया से ही इसका जड़ निकलता है। तो हमको नोड देखकर ही हमें उसका नीचे से थोड़ा काटना चाहिए। जो नोड के नोड के पास जो पत्ते हैं उसको हम हटा देना चाहिए। तो मैं सब ब्रांच से देखो मैं पत्ता हटा दिया हूँ। पत्ता अंदर मिट्टी के अंदर जाएगा तो वो गलेगा और गल जाएगा तो जो ब्रांच है ना वो भी गल जाएगा, हमारा पौधा खराब हो जाएगा। तो इसलिए हमें इसका पत्ते को हटा देना चाहिए। मैं एक हाथ में मोबाइल रखी हूँ तो इसलिए मैं उसको हाथों से ही कट करती हूँ, लेकिन आप उसे कैंची से भी काट सकते हैं। और एक नट के ऊपर तक ही हमें मिट्टी में दबाना चाहिए, क्योंकि नट से ही उसका रूट निकलता है। ब्रांच को लगाने के लिए हमें हल्का मिट्टी चाहिए, इसलिए मैं सैंड ली हूँ। चलो देखते हैं, ये एटी परसेंट सैंड है और ट्वेंटी परसेंट मैं मेरी किचन कंपोस्ट ली हूँ। आप चाहो तो वर्मी कंपोस्ट या काउडंग भी ले सकते हैं। अभी इसको दोनों को मिक्स करके मैं उसी में मेरे जो ब्रांच को सब लगा रही हूँ और एक नट के ऊपर तक मैं दबा रही हूँ उसको, और लगाकर उसे थोड़ा पानी दे दूँगी और दस दिन के लिए उसको मैं छोड़ दूँगी। अभी इस तरह सैंड में ही लगाइए, क्योंकि सैंड से ही अच्छे से, सैंड में ही अच्छे से रूट निकलता है। तो दस दिन हम ऐसे उसको रख देंगे तो उसका रूट निकल जाएगा। चलो देखते हैं, ये वही जो ब्रांच है मैं जो बस गया था उसको मैं इसी में लगा दी थी। देखो इसमें कितना रूट आया है, बिल्कुल लंबा सा हो गया है। दस दिन का पौधा है मेरा जो कटिंग से लगाई थी।
बिल्कुल अच्छे से निकला है रूट। अभी मैं उसको दूसरे पॉट में लगाऊँगी। ये यही पौधा है जो मैं कटिंग से लगाई थी, जिसको मैं अभी दिखा रही थी। ये वही पौधा है। डेढ़ महीने बाद देखो कितना घना और बुशी हो गया है। फिर भी मैं उसको और भी कटिंग करूँगी और उसका ब्रांच को फिर से मैं लगाऊँगी। और ये जो कटिंग करने से वो और भी बुशी हो जाएगा तो हमें बहुत फूल हम पा पाएँगे। और इस कटिंग भी हम लगा देंगे तो हमारी गार्डन भी गेंदे फूल में भर जाएगा, गेंदे फूल का पौधे में भर जाएगा। मैं ये आपको भी बोलूँगी कि आप बीज से उगाने के लिए इतना कोशिश मत कीजिए, आप ब्रांच से ही लगाइए। जो ब्रांच से हम बिल्कुल आसानी से लगा पाएँगे, बीज से लगाना थोड़ा आसान नहीं है। तो बिल्कुल ये हमारा फ़ायदा ही फ़ायदा है। हम एक दो पौधा लगाएँगे तो उसी से हम बहुत सारे पौधा पा पाएँगे कटिंग से। और मेरे वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आगे की वीडियो नोटिफिकेशन में आपको मिल जाए। Thanks for watching.